हेलो फ्रेंड्स यू आर वाचिंग इंग्लिश वी जीनत आज मैं आपके लिए एक और नहीं जब अधस वीडियो लेकर आई हूँ वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो मेरे चैनल को लाइक करें शेयर करने और सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेस करने ना भूलें ताकि आदि आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुचे यूज औफ कुड का कैसी यूज करेंगे देख लेते हैं सका, सकी, सके, सका था, सकी थी या सके थे जिस हिंदी वाक्य की किविया के आंत में सका या सकी, सके या सका था, या सकी थी, सकते, सके थे इत्यादी रहे उस किविया का आनवाल कुड में होगा कैसे यूज़ होगा, जेस हिंदी वाके कि किवया के अंत में सका, सकी, सके ये सका था, सकी थी, सके थे, इत्यादी रहे, उसके रियाकानवाद कुड में होगा. सबी subject के साथ could का प्रियोग किया जाता है जैसे he, she, it, like, राम, शाम, ने, हां, सीमा ये सब हमारे subject हैं अब मैंने इसके कुछ example लिए है could का प्रियोग सीखें जैसे I could read, I could not read, could I read and why could I read ये मेरे कुछ example से अब मैंने सी रेल्टेटिंग संटैंस भी बनाए है पहले कैसे यूज़ होगा वो देख लेते हैं subject plus could plus verb की first form plus object person, singular and plural first person, second person and third person first person, मैं पहुंच सका I could read, हम लोग पहुंच सके we could read, second person, आप पहुंच सके you could reach, आप लोग पहुंच सके you could reach third person, he, she, it, Ram could reach वे ये राम पहुंच सका वे लोग लड़के पहुंच सके they the boys could reach they the boys could reach अब हम इसके sentences देख लेते हैं कुट के, मैं वहाँ पहुंच सका I could reach there मैं वहाँ पहुंच सका, I could reach there second is, आप समय पर पहुंच सके you could reach on time आप समय पर पहुंच सके you could reach on time third is, हम लोग उसके साथ अंग्रेजी बोल सके we could speak English with him हम लोग उसके साथ अंग्रेजी बोल सके we could speak English with him fourth is, सौनिया विनीटा के साथ खेल सके सौनिया कुट प्ले विद विनीटा सौनिया विनीटा के साथ खेल सके सौनिया कुट प्ले विनीटा विनीटा fifth is, वे काम ठीक तरह कर सके they could do that work properly वे काम ठीक तरह कर सके they could do that work properly वे लोग तेज दोड सके they could run fast वे लोग तेज दोड सके they could run fast हम लोग आपकी मदद कर सके we could help you we could help you eighth is, तुम मैचे देख सके you could see the match ninth is, वे मुझे पैसे से मदद कर सका he could help me with money वे मुझे पैसे से मदद कर सका he could help me with money 10th is बच्चे यहां आ सके The children could come here बच्चे यहां आ सके The children could come here The children could come here अब हम negative sentence में यूज़ करेंगे could का सबसे पहले subject helping verb not plus verb verb की first form plus object first sentence is मैं वहां नहीं पहुंच सका I could not reach there I could not reach there second is आप समय पर नहीं पहुंच सके You could not reach on time समय पर पहुंच सके You could not reach on time third is हम लोग उसके साथ अंग्रेजी नहीं बोल सके We could not speak English with him हम लोग उसके साथ अंग्रेजी नहीं बोल सके We could not speak English with him fourth is वे यह लोग तेज नहीं दोल सके They could not run fast वे लोग तेज नहीं दोल सके They could not run fast हम लोग आपकी मदद नहीं कर सके We could not help you हम लोग आपकी मदद नहीं कर सके We could not help you Sixth is तुम मैच नहीं देख सके You could not see the match You could not see the match You could not see the match Seventh is वे मुझे पैसे से मदद नहीं कर सका He could not help me with money वे मुझे पैसे से मदद नहीं कर सका He could not help me with money Eighth is बच्चे यहां नहीं आ सके The children could not come here Ninth is रवी वीनीता के साथ नहीं शेल सका Fifth is लड़के वे काम ठीकतरा नहीं कर सके The boys could not do that work properly लड़के वे काम ठीकतरा नहीं कर सके the boys could not do that work properly अब हम interrogative sentence में use करेंगे could का कैसी use होगा देख ले दे could plus subject plus not plus verb की first one plus object पहले simple way में use करेंगे could का और फिर negative sentence में use करेंगे interrogative sentence में interrogative sentence का first sentence क्या मैं वहाँ मौश साका तो सबसे पहले helping by first subject could I reach there could I reach there क्या आप समें पर पहुँच सके could you reach on time third is क्या हम लोग उसके साथ अंग्रेजि बोल सके could we speak English with him क्या हम लोग उसके साथ अंग्रेजि बोल सके could we speak English with him fourth is क्या सोन्या विनीटा के साथ खेल सकी, क्या सौनिया प्लेविद विनीता, क्या सौनिया विनीता के साथ खेल सकी, क्या लड़किया वे काम ठीक तरह कर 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 सकी, क्या वे लोग तेज नहीं दोर सके, could they not run fast, क्या वे लोग टेज नहीं दोर सके, could they not run fast, क्या वे लोग आपकी मदद नहीं कर सके, could they not help you, 38, क्या तुम मैच नहीं देख सके, could you not see the match, could you not see the match, could you not see the match, 39, क्या वे मुझे पैसे से मदद नहीं कर सका, could he not help me with money, क्या वे मुझे पैसे से मदद नहीं कर सका, could he not help me with money, 10-th is, क्या बच्चे यहां नहीं आ सके, could the children not come here, क्या बच्चे यहां नहीं आ सके, could the children not come here, अब हम डवलो एच फैमली में यूज़ करेंगे, could का, when, why, how and etc, when, why, how, plus could, plus subject, plus not, plus वर्व की first form, plus object से पहले डवलो एच फैमली आगी, फिर helping बर, फिर subject and not वर्व की first form, and object, अब कैसे यूज़ होगा, first sentence देख लेते हैं, मैं वहाँ कैसे पहुचा, पहुच सका, how could I reach there, how could I reach there, second is, आप समय पर क्यों पहुच सके, why could you reach on time, third is, हम लोग उसके साथ अंग्रेजी कब बोल सके, when could we speak English with me, fourth is, सौनिया विनीता के साथ कैसे खेल सके, how could Sonia play with Vinita, Sonia Vinita के साथ कैसे खेल सके, how could Sonia play with Vinita, fifth is, लड़के महाँ, वे काम ठीक तरह कैसे कर सके, how could the boys do that work properly, how could the boys do that work properly, sixth is, वे लोग तेज क्यों नहीं दोर सके, why could they not run fast, वे लोग तेज क्यों नहीं दोर सके, why could they not run fast, why could they not run fast, seventh is, हम लोग आपकी मदद कैसे नहीं कर सके, how could we not help you, हम लोग आपकी मदद कैसे नहीं कर सके, how could we not help you, how could we not help you, eighth is, तुम मैच क्यों नहीं देख सके, why could you not see the match, तुम मैच क्यों नहीं देख सके, why could you not see match, why could you not see the match, ninth is, वे मुझसे पैसे से मदद कम नहीं कर सका, when could he not help me with money वे मुझे पैसे से मदद कब नहीं कर सका when could he not help me with money 10. बच्चे यहां क्यों नहीं आ सके why could the children not come here बच्चे यहां क्यों नहीं आ सके why could the children not come here उमीद है मेरी वीडियो आप अच्छे लगे वीडियो कैसी लगे comment box में link का जरूर बताना friends if you like the video so don't forget like share and subscribe my channel और अपने friends के साथ share करना मत भूल thank you for watching my video